दोस्तों अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते
यदि आप वास्तु सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में 60-60 वीडियो मिलेंगे। दोस्तों आज हम बात करते हैं कि कौन से फूल से कौन से देवता की आराधना किया जाए तो वो प्रसन्न होंगे। दोस्तों ये हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि अगर आपके इष्ट देव जो हैं, अगर उस पुष्प से आप उनकी पूजा करते हैं तो वो बहुत खुश होते हैं। दोस्तों आज हम उसी पुष्प के बारे में बात करेंगे। अगर आपके कौन से इष्ट देव हैं वो नीचे वीडियो है, आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देंगे और इस चैनल पर भी पड़ा हुआ है। पहले आप इष्ट देवता की पता लगा लें और इष्ट देवता की अगर आप पूजा करते हैं तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और उसी फूल का आप प्रयोग करें। दोस्तों ऐसे माना जाता है कि इष्ट देवता को आदमी को डेली पूजा करना चाहिए अपने इष्ट देवता की। अगर समय के अभाव में अगर नहीं कर पाते हैं तो कम से कम अष्टमी, चतुर्दशी या तृतीया को आप इसकी पूजा अपने इष्ट देवता का महीना में एक बार भी कर सकते हैं। अब उसमें फूल किस चीज़ का प्रयोग किया जाए तो सबसे पहले हम बता देते हैं, अगर आप महादेव की पूजा करते हैं तो सिंहाहार या भोले बाबा जो हैं उनकी पूजा करते हैं तो आप आक का जो फूल है वो आप प्रयोग कर सकते हैं, सिंगरहार के फूल का प्रयोग कर सकते हैं, चमेली, मगोरा, सफ़ेद गुलाब, इस सब का प्रयोग कर सकते हैं और उजले पुष्प का भी प्रयोग करेंगे तो इससे भोले बाबा बहुत खुश होते हैं और इससे आपको मनवांछित फल प्राप्त हो सकता है। अगर आपके इष्ट देव शंकर जी हैं तो इस पुष्प का प्रयोग जरूर करें। अगर हम बात करते हैं श्री हरि यानी कि विष्णु भगवान की, दोस्तों अगर आप लक्ष्मी जी की आराधना करते हैं तो एक बार श्री विष्णु भगवान की पूजा करके देखो, क्योंकि विष्णु अगर जिनके साथ में हैं तो वो लक्ष्मी खुद ब खुद उनके साथ आ सकते हैं। तो सबसे पहले हम विष्णु भगवान की पूजा करते हैं तो विष्णु भगवान के पूजा में जूही का फूल, केवरा, चमेली, अशोक, मालती, बास्ती, चंपा और बैजंती, ये फूल बहुत आवश्यक है। अगर आप उनकी पूजा करते हैं, अगर आपके इष्ट देव वो हैं विष्णु भगवान, तो आप इस फूल का जरूर उपयोग करें। अब हम तीसरे गॉड की बात करते हैं, वो हैं सूर्यदेव। दोस्तों सूर्यदेव को लाल पुष्प भी अर्पित कर सकते हैं और हुल का भी फूल अर्पित होता है। व्हाइट फूल यानी कि उजला फूल भी अर्पित कर सकते हैं। कमल, चंपा, पलाश, आक और अशोक का फूल उनके लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आप इनसे पूजा करते हैं तो बहुत अच्छा लाभ मिलेगा, या जल में डालकर सुबह अगर अर्घ देते हैं तो। हम आगे की बात करते हैं देवी देवी लक्ष्मी। दोस्तों देवी लक्ष्मी को लाल कोई भी पुष्प पसंद है, लेकिन अगर आपको कमल गट्टा की फूल, कमल का फूल अगर मिलता है तो इससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और कमल गट्टा के माला से अगर महालक्ष्मी जी के मतलब कि उनके मंत्र का अगर आवाहन करते हैं, उनके मंत्र ओम महालक्ष्मी भ्यो नमः का पाठ करते हैं तो इससे आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अगले की बात करते हैं तो बजरंगबली यानी कि हनुमान जी, इनकी पूजा या इनमें कौन से पुष्प धारण करना या उनको कौन सा पुष्प चढ़ाना आपके लिए अच्छा होगा। दोस्तों अगर आप हनुमान जी की पूजा करते हैं तो आप लाल पुष्प धारण भी करें, यानी कि लाल पुष्प का माला भी धारण करें। अगर आप शक्ति की पूजा करते हैं तो नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर हनुमान जी की पूजा कर रहे हैं, क्योंकि ये शक्ति के अवतार माने गए हैं, तो इस वक्त सबसे पहले आप जैसे कि आ, हम बात करते हैं अगर कोई महान पूजा, यानी कि अगर 108 बार हनुमान चालीसा की पाठ करते हैं या 108 बार हनुमान बाण की पाठ करते हैं या सुंदरकांड का पाठ करते हैं, तो लक्ष्मी सॉरी उज लाल फूल का धारण जरूर करें। उसके बाद इनको गुलाब, चंपा और चमेली, ये सब जो पुष्प है, लाल पुष्प इनको अर्पित करते हैं, इससे अच्छा लाभ आपको मिल सकता है। दोस्तों हम ये पांच गॉड के बारे में अब आपको बताए हैं। अगर इनकी पूजा अगर आप करते हैं, अगर ये आपके इष्ट देव हैं, तो इससे आपको पूजा करने पर यानी कि इससे फूल का प्रयोग करने पर बहुत अच्छा आपको लाभ मिलेगा, आपकी ज़िंदगी खुश रहेगी। दोस्तों हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप अपने इष्ट देव की पूजा महीने में कम से कम एक दिन जरूर करें, इससे आपकी बहुत बड़ी-बड़ी समस्या का छुटकारा मिल सकता है। हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें। धन्यवाद।